और चलिए अब बात करते हैं तेरे इश्क में घायल भेडिया जिहाई सीरियल की अब इस सीरियल में जब भी कोई एंट्री होती है तो लगता है कि कोई नया भेडिया कहीं से आ गया है और अब हो गई है इंट्रीनी आशर्मा की लेकिन ज़रा रुक जाएए थम जाएए नहीं वो भेडिया बन कर इस सीरियल में नहीं आई है वो अपने ही ग्लामरस अंदाज में आई है जिसमें वो हमेशा नजर आती है कर दो लगता है कहानी भेडियों की है तो तेरे इश्क में गायल इस शो में जिस किसी की भी एंट्री होती है ये लगता है कि किसी न किसी नह भेडिये की एंट्री होई है अब देखिए ग्लैम्रस निया शर्मा जब इस शो पर आई तब कैसे इस भेडियों वाले जुंड में चार चान लग गये हर भेडिया बस इसी फिराक में था के कब निया के साथ उसे डांस करने का मौका मिले अब वीर को देखिए फिर जो प्रपोस कर रहा है लगता है लाल गुलाब का फूल दे कर कि आई था कि अटव द्सक्राप में थे जब का मौका में था जब का को देखिए एग टारा है लोगता है विल भीर को आई निया किसा है सब्सक्राइज न देखिए आई आज आई पूरा है ही इंप्रसिंग निया आन आपा रांद देखू तो कोई फूल बरसा रहा है, कोई शायरी लिख रहा है and somebody is dancing. So it's pretty much fun but I'm also, actually मैं भी अपना last में I also will shake a leg with them. And Kashmir और मैं जलक पे साथ में थे and it was, we were rivals, we were like competitors. But today, आज हम साथ में डांस करेंगे, so it'll be too much fun actually. तो वहीं अर्मान को डांस करने के लिए कोई वज़े नहीं चाहिए, कुछ ऐसा ही आपको नजारा, इस सीरियल तेरे इश्क में घायल भेडिया में देखने मिलेगा, जहाँ पर निया शर्मा आई है, अपने मुजिक वीडियो को प्रमोट करने के लिए. अब जब कोई अच्टर किसी शो से जुड़ता है, अब जब कोई अच्टर एक किसी शो से जुड़ता है, श्क बार नहीं चाहिए. तो कहानी में अपने आप ये लिखा जाता है कि उसकी एंट्री कैसी होनी चाहिए, तो निया के लिए भी इस स्पेशल स्क्रिप्ट लिखी गई. यकीनन आपको ये वाला एमिसोड देखने में बहुत मज़ा आएगा. हिम मुंबई से सोनू शुकला के साथ, ABB News Report. ABB News आपको रखे आगे.